देखिए <clears throat> Successive Differentiation में आपने nth derivative पढ़ा, एन बार कैसे किसी फंक्शन को डिफ्रेंशिएट किया जाता है। इसके बाद जब प्रोडक्ट में फंक्शन लिखे हुए तो Leibnitz'Theorem पढ़ी। अब यहाँ पर nth derivative निकालना है, वो प्रोडक्ट का हो या सिंगल हो, x is equal to zero पर। ये थोड़ा सा लफड़े वाला है, देखिए ध्यान से। जैसे मैं एक क्वेश्चन लेके चलता हूँ, let y is equal to x plus root one plus x square x plus root one plus x square की पावर m, ये गिवन है और आपको प्रूफ करना है पहले तो शो that to show, कई चीज़ें शो करनी है। पहले शो करना है आपको one plus x square y two, one plus x square y two plus x y one plus x y one minus m square y is equal to zero. तो पहले तो ये आपको प्रूफ करना है। तो आपको <clears throat> साफ साफ दिख रहा है कितनी बार डिफ्रेंशिएट करना है इसको, दो बार। तो इसको दो बार डिफ्रेंशिएट आप करेंगे, ठीक है। देखिए तो differentiating equation one with respect to x, with respect to x इसको डिफ्रेंशिएट करिए तो ये वाई वन हो जाएगा। अब देखिए <clears throat> आपने पढ़ा कि अगर ये होल पावर एम लिखी हो तो इसमें फॉर्मूला कौन सा लगेगा, एक्स पावर एन। तो इसका डिफ्रेंशिएशन होगा m in bracket x plus under root one plus x square to power m minus one. फिर क्या करते हैं, इस ब्रैकेट को फिर डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो जब ब्रैकेट को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो x का हो जाएगा वन और इसका क्या होगा one by two under root one plus x square और वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा टू एक्स, यही था ना। <clears throat> तो ये टू और टू कट गया। अब ये root one plus x square LCM हो जाएगा, तो ये क्या आएगा m x plus under root one plus x square to power m minus one, ये लेंगे एलसीएम तो आएगा root one plus x square plus x upon root one plus x square. <clears throat> जरा न्यूमरेटर को देखिए, पहचान रहे हैं कुछ आप, क्या दिख रहा है न्यूमरेटर? यही चीज दिख रहा है <clears throat> इसकी पावर वन, ये एम माइनस वन, नहीं तो ये पावर ऐड हो जाएगी ना, तो ये पावर एम बन जाएगी, तो ये आ जाएगा एम, ये क्या बन गया x plus under root one plus x square की पावर एम और अपान under root one plus x square, ठीक है। ये दोबारा यही लिखा हुआ है, वाई लिखा है ना, तो ये क्या लिखा हुआ है, ये ये लिखा है m y upon root one plus x square, ये वाई वन निकला, ठीक। अब देखिए दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ डिवीजन रूल लगाना पड़ेगा, तो डिवीजन के बेहतर है कि इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आ जाएगा आपका under root one plus x square y one is equal to m y. ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे, पहुंचिए यहाँ तक। देखिए इसको अगेन डिफ्रेंशिएट कर दें, again differentiating equation two, equation note करिएगा अभी हम दोबारा पूछेंगे, जरूरत पड़ेगी इक्वेशन टू, क्योंकि हम तो हर पूरी चीज़ बोर्ड में लिखी नहीं रह सकती है, पर डिजिटल हो तो खिसका दो, लेकिन अब ये तो रब करना पड़ेगा। देखिए अगर यहाँ पर हम डिफ्रेंशिएट करते तो डिवीजन रूल लगाते, यहाँ मल्टीप्लाई रूल लगा दें, क्या आएगा, first function one plus x square, y one का differentiation y two plus second function y one, और इसका क्या होगा one upon two under root one plus x square into two x is equal to m, और वाई का हो जाएगा वाई वन। ये टू टू कट गया तो आ गया under root one plus x square y two plus x y one upon root one plus x square is equal to m y one. यहाँ root one plus x square LCM ले लो, तो जो एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये रूट हट जाएगा, तो आएगा one plus x square y two plus x y one बराबर m under root one plus x square y one. Y one को एक मिनट अगेन डिफ्रेंशिएट किया ना, हाँ ठीक तो किया, इसको <clears throat> वाई वन को इधर ले आओ तो आएगा one plus x square y two plus x minus m under root one plus x square y one is equal to zero. क्या प्रूफ करना था आपको, प्रूफ क्या करना था, दोबारा जब डिफ्रेंशिएट किया था, ये गलत हो गया क्या, नहीं नहीं कहीं गलत हो गया है। देखिए एक लफड़ा है, चूंकि हमारे जो प्रूफ में जो ला, ला रहा है उसमें वाई भी ला रहा है। प्रूफ क्या लाना है, प्रूफ लाना है one plus x square y two minus x plus x y one minus m square y, y लाना है। तो थोड़ा समझिएगा, इक्वेशन नंबर टू ये बना था ना आपका, तो अब जरा देखिए ये चीज़ किसके इक्वल है, एम वाई है, तो यहाँ पर आप एम वाई लिख सकते हैं, भाई आपको प्रूफ देखना पड़ेगा ना हमको लाना क्या है, ठीक है। तो यानी ये क्या आ गया, one plus x square y two plus x y one is equal to m y. हमने यहाँ क्या किया है, यूजिंग इक्वेशन टू, हाँ एम स्क्वायर हो जाएगा, ये वाई वन थोड़ी हो जाएगा, वाई हो जाएगा ना। इसको इक्वेशन नंबर थ्री डाल दो। समझ में बात नहीं आई? नहीं वैसे तो हमारा जो रिजल्ट हम लाए थे सही था, लेकिन हमें प्रूफ देखना पड़ेगा ना। जैसे बुक में उन्होंने क्या स्क्वायरिंग कर दिया पहले इसका, तो हम स्क्वायरिंग क्यों करें भाई, हम डिफ्रेंशिएट करेंगे फिर अपना रिजल्ट देखेंगे कि रिजल्ट में हमका हमारा वन प्लस एक्स स्क्वायर आ रहा था, वाई टू आ रहा था, एक्स वाई वन आ रहा था, ये नहीं आ रहा था, इसमें वाई आ रहा था। तो वैसे तो मेरा आंसर सही था, इसको शिफ्ट कर दो, वाई वन कॉमन ले लो, लेकिन उनका वाई आ रहा था तो हमने इक्वेशन टू का इस्तेमाल कर दिया। ठीक, पहुंचिए यहाँ तक, यानी ये प्रूफ आपका हो गया। ठीक, पहुंचिए। अब देखिए सेकेंड प्रूफ में इसमें क्या लिखा है, पहले तो वो दो बार डिफ्रेंशिएट करना है, ये रिजल्ट आ गया। अब कहते हैं प्रूव करिए one plus x square y n plus two plus two n plus one y n plus one plus n square minus m square y n is equal to zero, यानी ये दो बार डिफ्रेंशिएट हो गया। अब इसको एन बार और डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। तो अब इसको एन बार डिफ्रेंशिएट करो, तो differentiating n times, n times to equation three. अब एन बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, d n of one plus x square y two plus d n of x y one is equal to d n of m square y. अब यहाँ पर दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है तो किसका रूल लगेगा, Leibnitz'Theorem_Theorem. तो लेबनीज में यू किसको माने और वी किसको माने, हमने कहा था वी उसको मानते हैं जिसका Differentiation खत्म हो जाता है। वन प्लस एक्स स्क्वायर को एक बार करेंगे तो टू एक्स आएगा, दोबारा करेंगे तो टू आएगा, दोबारा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी मानते हैं, तो क्या फॉर्मूला होता है, d n of y two into v, याद करिए आ गया ये, plus <clears throat> n c one d n minus one of y two into d of v, यानी one plus x square plus n c two into d n minus two of y two into d two of one plus x square. इतने तो आएगा ना ये भाई। इसको जब दो बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो इसका टू आ जाएगा ना, एक बार डिफ्रेंशिएट कर किया यहाँ पर तो टू एक्स आया, दो बार किया तो टू आ गया, और तिबारा करोगे तो जीरो हो जाएगा। तो कुल मिला के तिबारा तो करना नहीं है। अच्छा, अब यहाँ पर आ जाओ, प्लस इसका देखिए फर्स्ट फंक्शन मतलब d n of y one, d n of y one और into x plus n c one d n minus one of y one into d of x, बस हो गया। एक्स का Differentiation वन, अगले स्टेप में ज़ीरो बराबर, ये तो एक ही टर्म है ना, तो ये हो जाएगा एम स्क्वायर वाई एन, ठीक है। लिखते रहिए क्योंकि रब करते रहेंगे ना, जगह इसको बहुत चाहिए। अब थोड़ा सा दिमाग लगाइए, अगर वाई टू को एन बार डिफ्रेंशिएट करते हैं तो क्या वैल्यू आएगी, वाई एन प्लस टू। भाई वाई वन वाई टू लिखते हैं ना, तो ये हो जाएगा वाई एन प्लस टू और into one plus x square, one plus x square plus N C one की वैल्यू क्या होती है, एन, एन सी वन बोले तो एक बार डिफरेंस मतलब इसको ओपन करेंगे और इसका जब एन माइनस वन बार करेंगे तो क्या आएगा, वाई एन प्लस वन। भाई ये चीज़ और ये चीज़ प्लस हो जाती है, दो बार डिफ्रेंशिएट ऑलरेडी आप कर रहे थे और एन माइनस वन बार और कर दिया तो दोनों प्लस हो जाएंगे ना, और इन टू इसको करेंगे तो कितना आएगा, टू एक्स आएगा प्लस एन सी टू की वैल्यू क्या होती है, n, n minus one upon two into one, इसका क्या हो जाएगा वाई एन और इसका टू, ठीक है, प्लस यहाँ पे आइए, ये क्या लिखा है, ये लिखा y n plus one, y n plus one. इतना बड़ा एक्सप्रेशन दे के घबरा मत जाइएगा क्योंकि कुछ करना नहीं, केवल स्टेप्स ओपन करना है इसको। बोले हाँ आप तो यही कहोगे ही। Plus n C one n, ये हो जाएगा वाई एन और एक्स का वन हो गया बराबर एम स्क्वायर वाई एन, ठीक है। अब इसको अरेंज करना है भाई, इसके तीन प्रूफ थे, एक बार दो बार, एक को तो वाई दिया हुआ था, फिर दो बार डिफ्रेंशिएट करना था, फिर उसको एन टाइम्स फिर करना था, तो ये आया है। अब एन बराबर जीरो पे उसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी वाई एन, ठीक है। तो वाई एन की एन बराबर जीरो निकालने के लिए तो इतना अपने आप करना पड़ेगा, मतलब करना ही पड़ेगा आपको, क्यों अभी हम बताएंगे, नोट करिए। अब जरा देखिएगा, ये टू और टू कट गया, अब थोड़ा इसको एडजस्ट करते हैं। देखो ये प्रूफ लाना इसलिए इसको रब नहीं कर रहे हैं। देखो ये है आपका one plus x square y n plus two आ रहा है आपका। अच्छा वाई एन प्लस वन यहाँ पर कहाँ कहाँ पर, एक ही जगह पर है, गलत कर गए क्या? नहीं, वाई एन प्लस वन दो जगह आ रहा है ना, लो गलत कर गए कहीं पर, रुकिए जरा। हाँ लिखा तो ये ब्रैकेट के अंदर लिखा तो इससे दिखाई नहीं पड़ा था ना, लाइक ये ब्रैकेट हटाओ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर वाई एन प्लस वन है और यहाँ पर वाई एन प्लस वन है, तो अगर हम यहाँ से y n plus one LCM ले लें तो ये क्या बचेगा, ये इसमें एक्स भी आ रहा होगा मेरे हिसाब से, प्रूफ में एक्स नहीं लिखा है, हमको लगता है एक्स भी है इसके प्रूफ में, इन टू में एक्स भी है। तो यहाँ से ऐसा करते हैं कि वाई एन प्लस वन ले ले कॉमन, ठीक है। तो यहाँ से क्या बचेगा, अच्छा एक्स भी कॉमन हो जाएगा, एक्स बाद में ले लेंगे, तो यहाँ बचेगा टू एन और यहाँ बचेगा प्लस का वन, ठीक है, एक्स बाहर लिख दिया, ठीक है। अब एन कहाँ कहाँ पर है, एन यहाँ पर है और एन यहाँ पर है और एन यहाँ पर है, ठीक है। सबको एक तरफ शिफ्ट कर लेंगे और वाई एन ले लेंगे हम कॉमन। अंदर क्या बचेगा देखिए, यहाँ वाई एन था, यहाँ क्या बचा, एन एन माइनस वन, जरा कर्ली ब्रैकेट बनाइए, एन एन माइनस वन, ठीक है। यहाँ पर वाई एन था, क्या बचा, प्लस का एन। अच्छा ये वाई एन इधर शिफ्ट होके आएगा, क्या बचे, माइनस का एम स्क्वायर। टफ लग रहा है क्या? कुछ नहीं है, दो बार डिफ्रेंशिएट किया है, बोले कुछ नहीं बता रहे हो, इतना लंबा लिखा। क्या बचेगा ये, one plus x square y n plus two plus, अब इसको अच्छी तरह लिखो, y n plus one into x into y n plus one plus, इसको ब्रैकेट खोलो जरा, n square minus n plus n minus m square y n is equal to zero. बस हो गया, यानी one plus x square y n plus two plus two n plus one x y n plus one plus n square minus m square y n is equal to zero. ये क्वेश्चन नंबर फोर हुआ। अब कह रहे हैं वाई एन की वैल्यू एट जीरो निकालिए, ठीक है। तो पहले यहाँ तक पहुँचे आप। अब देखिए आपको पहली बार तो दो बार डिफ्रेंशिएट वाला एक प्रूफ कर लिया, फिर एन वाला ये वाला प्रूफ कर लिया, ये दो वाला कर लिया था। अब देखिए आपको करना क्या है, ये कह रहे हैं आप nth derivative at x equal to zero निकालना है। ये क्वेश्चन यही लिख करके आता है, कभी कभी ये प्रूफ कुछ नहीं देते हैं, कहते हैं nth derivative at x zero निकालिए, तो ये तो सब करना पड़ेगा आपको, इतनी बार करना ही करना है। अब आप करिए क्या, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सब में एक्स को जीरो कर दीजिएगा। Putting x is equal to zero in equation one two three four. कैसे, तो देखिए वन में रखता हूं मैं, जब वन में एक्स को जीरो करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी, रख के देखिए कितना आएगा, वन आए जीरो आ जाएगी, वन आएगी ना, मतलब इसको लिखेंगे कैसे, वाई एट जीरो ऐसे लिखा जाता है कि वैल्यू क्या आ गई, वन, ठीक है। अच्छा जरा टू में जीरो करिए एक्स को, तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर आएगा y one at zero is equal to m y at zero. भाई वाई की कौन सी वैल्यू लेंगे आप, जीरो पे वाई की वैल्यू तो ये भी लिखी हुई है, वाई की वैल्यू वो लिखेंगे ना जो एक्स बराबर जीरो पे आया है, तो वाई एट जीरो क्या आया है, वन, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, वाई वन की एम आ गई। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में करिए, वाई टू जहाँ पर जीरो है तो सबकी वैल्यू जीरो चाहिए ना, एक्स को जीरो करें क्या आएगा यहाँ पर, वाई टू एट जीरो प्लस ये तो जीरो हो गया पूरा, और minus m square y at zero बराबर जीरो। तो वाई टू एट जीरो की वैल्यू क्या आ जाएगी, वाई टू एट जीरो की वैल्यू आ जाएगी एम स्क्वायर, ठीक है, वाई टू एट जीरो आ रहा है ना, हाँ ठीक है। और यहाँ पर रखिए तो ये आएगा, एक्स को रखा जीरो तो ये आएगा वाई एन प्लस टू, किस पर, एट जीरो, ये तो पूरा जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे इंटू एक्स है, और plus n square minus m square y n at zero, और वाई एन जीरो की वैल्यू क्या आई है, नहीं वही तो, वही तो निकालना है आपको ना, वही निकालना है आपको, इज इक्वल टू जीरो। यहाँ तक पहुँचिए क्योंकि रब करना पड़ेगा, इसका इस्तेमाल हमें करना है, इसको रब करना पड़ेगा। अब देखिए इसको सॉल्व करो, y n plus two at zero, इसको उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा is equal to m square minus n square y n at zero. हमको वाई एन एट जीरो निकालना है, ठीक है, इसको क्वेश्चन नंबर कुछ मत डालो, कोई दिक्कत नहीं। आप जरा देखिए वाई एन जीरो निकालने का एक लफड़ा है कि भाई वाई की वैल्यू जीरो पे वन आ रही है, वाई वन एम आ रहा है और y, y two m square आ रहा है। तो आप वाई एन जीरो निकालने के लिए आपको एन को दो तरीके एज्यूम करना पड़ेगा, आपको एन को इवन एज्यूम करना पड़ेगा और ऑड एज्यूम करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला केस लेंगे, हमको निकालना क्या है, वाई एन एट जीरो। हमको जो निकालना है वो निकालना है यहाँ पर कि वाई एन की वैल्यू nth derivative at zero निकालना है। तो पहला केस क्या लेंगे, when n is odd, case one when n is odd, odd. इसको एक क्वेश्चन में कोई डाल दो, पाँच डाल देना इसको, जो आपका रिजल्ट ये आया इसको पाँच डाल दीजिए। तो एन इज ऑड का मतलब एन की वैल्यू आप क्या लेंगे, putting n is equal to one three five seven and so on in equation five. रखो जरा वैल्यू, देखो जब एन को वन रखोगे तो ये क्या बन जाएगा, वन को वन रखोगे क्या बन जाएगा, वाई थ्री बन जाएगा, तो वाई थ्री एट जीरो आ जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ क्या बन जाएगा, m square minus one square और into y one at zero, और वाई वन एट जीरो की वैल्यू क्या आ रही है, एम। तो ये क्या आ गया आपका, एम स्क्वायर, नहीं ब्रैकेट ना खोलिए, minus one square into m, bracket नहीं खोलेंगे क्योंकि एक सिमेट्री चाहिए ना हमको, गड़बड़ हो जाएगा, सिमेट्री नहीं बनेगी तो गड़बड़ हो जाएगा ना। तो आपको वैल्यू किसकी आ गई, वाई थ्री, आपने एन की वैल्यू क्या रखी है, वन। अब एन को थ्री रखो, यानी यहाँ पर एन की वैल्यू आपने क्या रखी है, वन। अब एन को थ्री रखो किसमें, इन इक्वेशन फाइव, एक सिमेट्री बनेगी ना,
कहाँ तक ले जाना है इसको?
नहीं तो एक सिमेट्री बन जाएगी एक दो स्टेप के बाद में, फिर एन लिख देंगे डायरेक्ट उठा करके। देखिए जब एन को आप थ्री रखेंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा, वाई फाइव बन जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ क्या बनेगा, थ्री रखा आपने तो आया m square minus three square, और ये बचेगा आपका वाई, एन को थ्री रखा है, वाई थ्री एट जीरो, और वाई थ्री एट जीरो की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, तो ये क्या आ जाएगा आपका m square minus three square, y three रखो, m square minus one square into m, ये आ गया वाई फाइव की वैल्यू आ रही है। अब ज़रा इसको पकड़िए कैसे, जब आपने वाई थ्री, जब आपने वाई वन निकाला तो अकेला एम स्क्वायर आ रहा है, ठीक है, सॉरी अकेला एम आ रहा है। जब आपने वाई थ्री निकाला तो m square minus one square आ रहा है। जब आपने वाई फाइव निकाला तो m square minus three square आ रहा है और m square minus one square आ रहा है। क्या आपने देखा, जब आप वाई थ्री निकाल रहे हैं, जरा देखिए ध्यान से, जब वाई थ्री आप निकाल रहे हैं तो <clears throat> पहला स्टेप क्या आ रहा है, y square minus one square, मतलब थ्री से दो कम और इंटू एम बाहर आ रहा है। जब आप वाई फाइव निकाल रहे हैं तो पहले थ्री आ रहा है, मतलब कितना कम है फाइव से, दो कम है। यानी सिमिलरली, सिमिलरली जब वाई एन एट जीरो करेंगे और एन ऑड आप मान चुके हैं तो यहाँ ये दो कम हो जाएगा, तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा m square minus n minus two का स्क्वायर। पहला हिस्सा समझ में आ गया। इसके बाद फिर दो कम होगा और कहाँ तक घटते घटते कहाँ तक जाना है, वन स्क्वायर तक जाना है। तो एक और आप कम लिखना चाहो लिख दो, तो भाई नहीं समझे भाई, थ्री आया फिर वन आया, जाना वन तक है, तो यहाँ दो कम हो गया ना। जब आपने पांच बार डिफ्रेंशिएट किया तो यहाँ तीन लिखा हुआ है, यानी दो कम। तो एन बार किया तो दो कम कर दिया यहाँ पर, एक स्टेप और बढ़ा दो तो अगला स्टेप क्या आएगा, m square minus n minus four का स्क्वायर, वो कहाँ तक जाएंगे, यहाँ तक जाएंगे, यानी m square minus one square into m तक जाएंगे, ठीक है। अब देखिए जब थ्री बार आपने किया तो यहाँ पर वाई वन एट जीरो आया है, जब फाइव बार किया, नहीं वो तो पूरा कैलकुलेट हो गया वैल्यू रखने के बाद, आंसर समझ में आ गया नहीं आ गया, यही आपका आंसर हो गया। एम हट गया ना भाई, आप वाई वन हट गया ना, वैल्यू रखने के बाद आया ना, तो सब में बाद में एम आ रहा है, हमने बाद में एम रख दिया, ठीक है। सब में कहाँ तक गया है, वन स्क्वायर तक गया है, हमने वन स्क्वायर तक कर दिया। ये समझ लीजिएगा m square minus zero square, उससे एक ज़्यादा m square minus one square, करते करते कहाँ तक जाएंगे, जितना ये एन है उससे दो कम, ये समझ लीजिए आप। लॉजिक पकड़ में आया, नोट करिए इसको।
अच्छा, केवल अगर लिख करके आ जाए कि वाई एन एट जीरो निकालिए तो आपको एन प्लस टू बार डिफ्रेंशिएट करना ही पड़ेगा, वहाँ पहुँचना पड़ेगा। नोट कर लिया। अब देखो एन की वैल्यू इवन आप मान रहे हैं तो इसका मतलब क्या करेंगे, एन की वैल्यू क्या पुट करेंगे, टू फोर सिक्स पुट करेंगे। तो एन बराबर टू फोर सिक्स पुट करेंगे। पुटिंग कहाँ करेंगे, इन इक्वेशन फाइव। अब देखो ध्यान से, अब मैं एन को टू पुट करता हूँ, एन को टू पुट करेंगे, अब ये क्या बन जाएगा, y four at zero is equal to m square minus two square y two at zero, और वाई टू एट जीरो निकाल चुके हैं आप पहले से, एम स्क्वायर। वो चूंकि आपकी ऑड जब इवन रखोगे ना तो ये टू यहाँ पर फोर आ जाएगा और टू की जरूरत पड़ेगी आपको, तो वहाँ मिलना चाहिए ना आपको। तो ये क्या आ गया आपका, m square minus two square into m square. अब जरा एन को फोर रखो, एन को फोर रखेंगे तो क्या बन जाएगा, ये ये बन जाएगा वाई सिक्स एट जीरो। ये अब देखो, जब आपने टू रखा है ना तो यहाँ एम स्क्वायर फोर रखा है तो एम स्क्वायर माइनस इससे दो कम आया ये, ठीक है। तो इसका मतलब जब आप सिक्स सिक्स रखोगे तो पहले रख ही लो सिक्स, तो या नहीं पहले यहाँ सिक्स यहाँ रख, यहाँ रखो, तो सिमेट्री जब करेंगे तब करेंगे। यहाँ एन को सिक्स रखो तो क्या आएगा, m square minus six square. एक मिनट, एन को फोर रख रहे हैं ना तो फोर स्क्वायर आएगा, n square minus four square, और बाहर क्या आएगा, वाई फोर एट जीरो, और वाई फोर एट जीरो की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, तो ये क्या बन गया, m square minus four square और वाई फोर का मान m square minus two square into m square. अब सिमिलरली देखिएगा, अब मैं रखने जा रहा हूँ y n, similarly y n at zero, और एन है ऑड सॉरी इवन। देखो जब सिक्स जब फोर रखा तो पहला स्टेप क्या आया, टू, नहीं दो कम, सिक्स रखा पहला आया फोर, दो कम, और घटते घटते कहाँ तक गया है, टू स्क्वायर तक। और वैसे भी टू स्क्वायर बाद जीरो स्क्वायर आएगा, भाई दो दो जब कम करते रहोगे तो टू में दो कम करोगे जीरो आएगा ना, तो m square minus zero square. तो देखिए पहला स्टेप क्या आएगा, पहला स्टेप आएगा कि m square minus n minus two का स्क्वायर। दूसरा स्टेप क्या आएगा, m square minus n minus four का स्क्वायर, घटते घटते कहाँ तक जाएंगे, m square minus two square into m square. ये आंसर आ गया। तो y n at zero even के केस में और इसके पहले वाले केस में ऑड के केस में ये दो वैल्यू आई, ठीक।